आज हम बनाएंगे मुंबई की फेमोस चना चाट यह किन मानिये फ्रेंट्स घर के सिंपल सिर्फ टमाटर प्याज और हरी मिर्च नीबू से ही हम इतनी स्वाधिष्ट चाट बना करके तैयार करेंगे ना जब इसे आप खाएंगे ना तो आपको मज़ा आने वाला है बहुत ही सिंपल तरीके से एक डम चटपटी चटाकेदार यह चना चाट बन करके तैयार होगी यकीनन फ्रेंट्स आप इस तरीके से घर में बना लेंगे ना तो बाहर की चना चाट या फिर चाट खाना भूल ही जाएंगे तो चलिए भाई शुरू करते हैं कामी निके के चन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंट्स अगर आपको मेरी रेस्पी चरा भी पसंद आती हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर सस्क्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए फटा-फट से शुरू चना चाट बनाने के लिए सबसे पहले मै यहां पर चने ले लिए हैं तो फ्रेंट्स यहां पर मैंने 500 ग्राम के करीब चनो को रात में भीगो दिया था तो फ्रेंट्स मैंने क्या किया था मेरे यहां बर्गदाही पूजा होती है तो इसलिए मैंने रात में जो है चनो को भीगो दिया था क्योंकि सुवेरे पूजा करनी होती है, तो बर्गदाही पूजा जो लोग करते होंगे, और जो लेडीज ए करती होंगे, उन्हें पता है कि चनों का उसमें यूज होता है, चलिए फड़ा फड़ से दो से तीन बार अच्छे से मैंने इने धो लिया है, साफ पानी इन में डाल दिया है, तो चलिए अब यहाँ पे हम ले लेंगे एक कूकर, तो कूकर में हम सारा पानी और चने दोनों को डाल देंगे, क्योंकि पानी मैंने धो लिया है, साफ पानी है, अगर नहीं दोया हो तो आप यहां पे धो करके साफ पानी डाल दीजेगा तो पानी की क्वांटिटी आप देख सकते हैं मैंने चनेज के थोड़ा सा उपर ही रखी है जादा पानी नहीं भरना है क्योंकि पानी हमें इसमें उबलने के बाद में नहीं चाहिए तो चलिए फटा-फट से थोड़ा सा नमक डाल दीए मैंने थोड़ा ही नमक डालना है क्योंकि आगे जब हम इसे बनाएंगे न तो थोड़ा बहुत नमक हम इसमें और एट करेंगे तो पहले से ही कम डालिएगा चलिए इसे cover करके चड़ाते हैं gas पर तो यहांपे मैंने high flame पे 1 see t लगा ली है और 2-3 see t low flame पे लगा ली है चलिए भाई जब प्रेशर अच्छे से रिलीस हो गया था तब यहां पर मैंने चने हमारे अच्छे से पक गए हैं और यहां पर मैंने इस तरीके की चलनी होती है ना उसमें मैंने इस तरीके से इन्हें निकाल दिया है तो देखिए चनी अच्छे से हमारे उवल करके तयार है बहुत अच्छे से मैस भी हो रहे हैं पानी को फ्रेंट्स फेक हिएगा नहीं मैंने उसे मतलब ग्रेवी में यूज कर लिया है या फिर आटा भी कून सकते क्योंकि चनी का पानी बहुत ही पोश्टिक होता है तो मैं मसाले बता रही हूं उन्हें ध्यान से समझ लीजेगा तभी आएगा बहुत ही बढ़िया टेस्ट चलिए बहुत थोड़ा सा यानि आदा चोटा चमच से भी कम काली मिर्च डाल दी है इससे फ्लेवर काफी अच्छा आता है एक चमच भर के चाट मसाला जरूर डाल दी है इस्पेशली मुझे बहुत पसंद है इसलिए मैंने डाली है अगर हो तो जरू डाल दीजेगा वन्ना स्कुस के भी कर सकते हैं चलिए अब यहां पे मैंने लिया है आदा चमच के करीब काला नमक इसी से आता है बहुत ही गजब का टेस्ट और बिल्कुल चाट वाला फ् तरीके से मिक्स बहुत ही स्वादिष्ट ही हमारा मसाला बन करके तयार हो गया है तो बहुत ही बढ़िया फ्रेंड्स इस तरीके से आप टिक्की वगएरा बनाए इस मसाले को ऊपर से स्प्रिंकल भी करेंगे ना बहुत ही अमेजिंग लगता है तो चलिए अब फटा-फट से इसमें पानी डालेंगे उस मसाले का गोल बना करके तयार कर लेंगे तो यहां पे पानी डाल करके मसाले का गाढ़ा गोल बना करके तयार कर लेना है जब हम इसे पकाएंगे ना तो यह जलेगा वगयरा बिल्कुल भी नहीं और काफी अच्छा टेस्ट भी आएगा तो ल बना सकते हैं चलिए एक टेवल स्पून सिर्फ एक टेवल स्पून ही सरसो का तेल डालना है जादा तेल का यूस बिल्कुल भी मत कीजिएगा नहीं तो फिर जो है खाने वाले वह मसालितार चने बन जाएंगे नहीं हमें चाट बनानी है जब तेल अच्छे से गरम हो जाएग तो चलिए फड़ा फड़ा से यहां पर मैंने अधरक ग्रेट कर ली है फ्रेंड्स अधरक डाल दीजेगा बहुत ही गजब का अमेजिंग सा टेस्ट आता है बिल्कुल भी मैं जैसे बता रही हूं वैसे ही बनाईएगा आपको बहुत ही गजब का फ्लेवर मिलेगा साथ मे सबी चीजों को हम एक दू सेकिंड के लिए अच्छे से पका लें क्योंकि अधरक कच्छी ना रहे तो इसे पकाना बहुत जरूरी है पका लेंगे ना तो यह बिल्कुल भी आपके मूह में नहीं आएगी या नहीं खाएंगे ना तो आपको एकदम कच्छा सा फ्लेवर नह एक दम से जलना जाये तो चले थोड़े सा पानी डाल देते हैं जादा नहीं सिर्फ एक दो चम्मच के करीवी मैंने यह पर पानी अड़ किया है तो लीज़े पानी डाल करके मसालों को पकाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहां पर हमने कच्छे मसाले लिए ना यहां पर बहुत ज़्यादा जरूरी है तो चलिए फ्लेम को बिलकुल लो कर दिया है और फटा फट से हम लो फ्लेम पे ने एक दो सेकेंड के लिए बढ़िया से पका लेंगे जब तक तेल में से यानि मसाले में से तेल सेपरेट ना हो जाए तो आप देख सकते हैं तेल मसाले ने बना करके तैयार कर सकते हैं तो चलिए मसाला पहले से आधी क्वांटिटी में भी हो गया है आप देख सकते हैं और बहुत रूभी आ रही है तो चलिए भाई मसाला अच्छे से भुन गया है अब यहां पे हम डाल देंगे अपने बॉयल किये हुए काले वाले चनी तो फ्र करेंगे मसाले और चने को हम फ्लेम यहां पे लो ही रखना है क्योंकि एक दम से जलना नहीं चाहिए तो बहुत भी लो फ्लेम कर दीजेगा अच्छे से हम मसाले और चने को मिक्स करेंगे क्योंकि मसाले में पानी वगेरा बिलकुल भी नहीं है तो अच्छे से लो टू मीडिय बहुत ही बढ़िया हमारा जो है चना बन करके तयार हो गया है चलिए गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम ठंडा होने देते हैं फ्रेंड्स आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं बहुत ही गजब के लगती हैं तो चलिए चने अच्छे से जब ठंडे हो जाएंगे तब हमें यहां पर आगे का प्रोसेस करना है तो चलिए एक हमने ले लिया है मिक्सिंग बोल और इसमें हम सारे चने डाल देते हैं तो फ्रेंड्स यहां पर ध्यान रखिएगा कि आप अगर ऐसे चने खा रहे हैं तो आप गरम गरम भी खा सकते हैं लेकिन अगर आप चाट बनाके खा रहे हैं क्योंकि हमने अल्मोस्ट मसाले पहले ही इसमें काफी एड कर दिये हैं अब यहां पर मैंने एक प्यास लिया है इसे मैंने बारी कट कर लिया है इस तरीके से हम इसमें उपर से प्यास डाल देंगे प्यास की कॉंटिटी आप अपने अनुसार कम जादा कर सकते हैं किसी क प्याज-ज़ादा पसंद होता है किसी को कम पसंद होता है चलिए इसी तरीके से मैंने टामाटन को कट कर लिया है री मिश्ण से तो नुपцо 30 इ família ने इस तरीके से कट कर लिए है 20 मिश्ण के हरआज 대निय डाल देते हैं हरे दनिये का टेस्ट तो चार्ट में गजब का लगता ही है साथ में जो हरे का कॉम्बिनेशन आता है ना मजा ही आ जाता है तो चलिए फड़ा फड़ से आधा नीवू ले लेंगे आधा नीवू के मैंने बीज निकाल दिये हैं उपर से हम इसमें नीवू यार होती है फ्रेंड्स अकसर हम मुंबई जाते है न तो इसी तरीके की हर स्टेशन पे बस स्टॉप पे यह चना चार्ट आपको जगे-जगे मिल जाएगी बहुत ही सिंपल तरीके से हमने घर में बना करके इसे तैयार किया है फ्रेंड्स एक बात में और बताना चाहते तो आमी आ रहे है ना इस समय अमिया को भी हम यहाँ पे एड कर सकते हैं बारिक बारिक छोटे-छोटे टुकडों में काट लीजेगा और इसमें एड कर दीजेगा तो नीबू स्किप करके अमिया भी डाल सकते हैं तो चलिए भाई चना चार्ट को अमने अच्छे से कर लिय है मिक्स अब हम इसे कर लेते हैं सर्व इसी तरीके से दुन्य में देते ना फ्रेंट्स मुंबई बगारा आप गए हो तो आपको जरूर इसका टेस्ट पता होगा लेकिन आज हमने इसे बनाया है बिल्कूल कम समान से घर में घर के सिंपल समान से टेस्ट तो इतना गजब क आएगा ना फ्रेंट्स जब आप इसे खाएंगे तो आपको खुदी मालूम पड़ जाएगा तो चलिए भाई इसकी हम कर लेते हैं प्लेटिंग बहुत ही टेस्टी फ्रेंट्सी चना चाट बन करके तैयार होती है भाई मेरे गल में तो सब इसे बहुत ही एंजॉय करके ख सकते हैं लेकिन जब हम स्टेशन पर घाते हैं तो थोड़ी सी इस तरीके से महीन वाली जो नमकीन आती है वो उसके उपर थोड़ी सी स्प्रिंकल कर देते हैं तो उससे इसका टेस्ट काफी ज़्यादा बढ़ भी जाता है और देखने में भी काफी अच्छी लगती है और जो नमकीन का फ्लेवर आता है ना बहुत ही अमेजिंग लगता है तो यह आपकी मर्जी है डालना चाहे तो डाल सकते हैं कुछ लोगों को नहीं पज़न दो तो स्किप भी कर सकते हैं चलिए अब यहां पर मैंने दो हरी मिश लगा दी इस तरीके से निम्बू लगा देंग फ्रेंट्स घर के ही कुछ समानों से मैंने इसे बनाया है तो फ्रेंट्स आपको मेरी मैनत मेरी रेस्पी कैसी लगती है मुझे कमेंट्स करके चरूर बताईएगा फ्रेंट्स मैं आपके लिए बहुत मैनत करती हूँ बहुत ही कम सिंपल समान से आपको नया टेस्ट और बह बाइ स्पेशल चना चाट तो मैं तो चली इसे खाने क्योंकि भाई मुझे तो नहीं हो रहा है कंट्रोल और आप मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी और आप इसे कब बना रहे हैं तो चलिए भाई फेस्बुक पेस्ट से देख रहे कीजिएगा लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा तो चलिए भाई मैं तो चली इसे खाने अमेजिंग फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनी है तो देरी किस बात की जल्दी जाएए बनाएए खाईए और अपने अनुभों मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा मिल क्रिछाइब